हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में सही टाई जॉब पे। तो दोस्तों हम आप लोग के साथ फिर से जुड़ चुके हैं एक नए अपडेट के साथ। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं तो maruti Suzuki में जिन भी अभ्यर्थियों ने टी डब्ल्यू या सी डब्ल्यू कैटेगरी में जो है फॉर्म अप्लाई किया होगा, तो एक बार जो है फॉर्म अप्लाई करने के बाद जो है उन लोग का ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन का जो है ऑप्शंस खुल के आता होगा उनके सामने। उनका दिखा रहा होगा कि उन्होंने जो है पहले से इस पद के लिए टी डब्ल्यू यानी सी डब्ल्यू के लिए अप्लाई किया है पहले से। तो उन कैंडिडेट्स के जो है बहुत से डाउट्स हैं कि उनका जो है कुछ लोगों का पासवर्ड्स और आईडी नहीं मालूम है क्या डालने हैं। उसके बाद क्या जो कैंडिडेट्स एक बार अप्लाई कर चुके हैं वो लोग दोबारा अप्लाई कर सकते हैं टी डब्ल्यू या सी डब्ल्यू कैटेगरीज में। तो इन सभी बातों का जो है मैं आप लोग को इसमें जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो में। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें और जिन भी साथी ने अभी हमारे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो एक बार लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही साथ वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें ताकि जो भी ज़रूरतमंद है उनके पास जो है वीडियो का नोटिफिकेशन जा सके और वो लोग भी समय रहते इस जानकारी को पाके फॉर्म अप्लाई कर सकें। तो सर्वप्रथम मैं दोस्तों आप लोगों को बता दूं तो लॉगिन आईडी और पासवर्ड में क्या डालना है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूं। और रह गई बात जो है जो कैंडिडेट्स ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं तो उनके लिए जो है मैं बता दूं तो एक साल का जो है उनको वेट करने के लिए जो है विजन इंडिया या सनब्राइट्स कॉन्ट्रैक्टर जो हैं सी डब्ल्यू टी डब्ल्यू के, तो वो लोग जो है बोलते हैं कि आप अगर एक साल अप्लाई नहीं करते हैं इस जॉब के लिए तो आप जो है फिर एलिजिबल हो जाते हैं अप्लाई करने के लिए। लेकिन ऐसा कुछ भी दोस्तों बात नहीं है, क्योंकि दोस्तों वो बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनका दो साल हो गया है फिर भी ऑलरेडी ऑप्शंस में दिखा रहा है। तो मैं जो है Banaras government ITI college Karauli में गया था, सी डब्ल्यू का एग्ज़ाम चल रहा था, टेस्ट चल रहा था, तो वहाँ पे मैं पता किया तो बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो अपना रजिस्ट्रेशन करते समय मोबाइल नंबर और मोबाइल नंबर तो दूसरा चेंज किए थे, आधार नंबर में एक दो अंक जो है मिस्टेक कर दिए थे और पैन कार्ड में, और उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन करके वो लोग आए थे। तो कुछ जो है उनको डांट फटकार जो है पड़े वहाँ पे, क्योंकि दोस्तों उन्होंने जो वहाँ के एग्ज़ाम लेने वाले थे उन्होंने बोला कि आप लोग क्यों ऐसा किए हैं, गलत अप्लाई किए हैं। लेकिन उनका जो है सही तरीके से वहाँ पे एग्ज़ाम के समय सही करके दोबारा उनको एग्ज़ाम दिलवा दिया गया। तो दोस्तों अगर आप ये आप रिस्क लेना चाहते हैं तो आप जो है अपना आधार नंबर में एक दो अंक मिस्टेक कर सकते हैं लास्ट में, उसके बाद जो है आप अप्लाई कर देंगे। अगर आप शॉर्टलिस्ट करके वहाँ पे चले जाते हैं तो फिर वहाँ पे आपको एग्ज़ाम में थोड़े बहुत डांट सुनने पड़ेंगे, उसके बाद जो है आपको एग्ज़ाम दे दिया जाएगा। क्योंकि मैं डायरेक्ट जो है एग्ज़ाम में ऐसे करके फर्जी में अप्लाई करके यहाँ पे गया था, फर्जी नहीं था दोस्तों, मेरा सही था, बस जो है एक अंक जो है मिस्टेक था, तो मैंने वहाँ पे एग्ज़ाम दिया। वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि मेरा सब प्रोसेस जो है क्वालिफाई हो गया है।
तो जो भी कैंडिडेट्स इस चीज़ को फॉलो करेंगे उनका जो है हो सकता है, मैं इसकी गारंटी नहीं देता हूं कि आपका सिलेक्शन एग्ज़ाम में और इस मारुति में जो है हो ही जाएगा, लेकिन इस तरह के बहुत से कैंडिडेटों का सिलेक्शन हुआ है। तो इस चीज़ से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और एक साल के बाद जो लोग का जो है खुल जाता है अगर ऑलरेडी वाला ऑप्शंस जो है दोबारा अप्लाई करने के लिए, तो वो लोग तो अप्लाई कर ही सकते हैं। तो दोस्तों जो भी कैंडिडेट अगर maruti Suzuki का एक बार फार्म अप्लाई कर दिया है तो वो लोग जो है दोबारा फार्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो जो है आप सही सही फार्म अप्लाई करें। एक बार के बाद जो है दोबारा दोबारा आप अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका आधार नंबर मिस्टेक करना पड़ेगा, तभी आपका जो है अप्लाई हो पाएगा। और ईमेल आईडी जो है आपका चेंज करना पड़ेगा तो आपका अप्लाई हो सकता है। तो जो भी कैंडिडेट्स इन फार्मूला को लगा के जो है अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग जो है कर सकते हैं, क्योंकि मैं दोस्तों प्रत्यक्ष गया था और इस चीज़ पे अमल करके एग्ज़ाम और टेस्ट दोनों क्वालिफाई करके आ चुका हूं। तो इस चीज़ का मुझे नॉलेज है, क्योंकि डांट तो हमें भी पड़ी थी, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। मैं आपको आगे इस वीडियो में दिखाऊंगा कि आईडी पासवर्ड में जो है आपको क्या डालने हैं, कहाँ से मिलेंगे और कैसे आपको अप्लाई करें हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, हम वो भी आपको दिखाते हैं। दोस्तों मैं आपको लिंक जो है इसका विजन इंडिया का और सनब्राइट का दोनों का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया हूँ। अगर आप जो है अपना स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो आ जाएंगे जब आप लिंक पे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है खुल के आपके सामने आएगा, जिसमें आपको मेंशंस किया गया होगा आपका जो है यहाँ पे लॉगिन टू your account. जब लिंक पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है खुल के आपके सामने आएगा, जिसमें आपको एम एस I L का जो है रजिस्ट्रेशन नंबर डालने होंगे। तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका जब आप अप्लाई करेंगे तो आपके ईमेल पे जो है मैसेज आता है, फार्म जब आप सक्सेसफुली सबमिट कर देते हैं तो वहाँ पे आपको M S I L zero zero ऐसे करके आपको जो है रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन किया गया रहता है, वो आपको आपके ईमेल पे जो आप ईमेल डाले होंगे उस ईमेल पे मिल जाएगा। और उसके बाद जो है पासवर्ड में आपको एक दो तीन चार पाँच, अगर चार पे नहीं खुलता है तो आप पाँच डालेंगे आपका खुल जाएगा। मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, मेरा खुद का जो है ये पासवर्ड वहाँ पे क्रिएट हुआ था जब मैं आपको एग्ज़ाम देने में गया था, तो वहाँ पे हमारा जो है एग्ज़ाम और एग्ज़ाम चालू होने से पहले जो है हमारे मैसेज आए थे, रजिस्ट्रेशन मैंने किया था, उसके बाद एग्ज़ाम देने गया तब वहाँ पे रजिस्ट्रेशन जब कर दिए वो लोग तो फिर मैसेज आया मेरे पास, जिसमें एम एस I L का रजिस्ट्रेशन नंबर और एक दो तीन चार, या अगर चार पे नहीं खुलता है तो आप पाँच डालेंगे, आपका जो है खुल जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपके जो है ईमेल पे मिलेगा, वहीं आपको ऊपर डालने हैं, नीचे में आपको ए पासवर्ड में एक दो तीन चार, अन्यथा आप पाँच डालेंगे तो इतने पे जो है आपको खुल जाएगा। तो जब आप लॉगिन करेंगे तो आपको जो है आगे सामने जो है खुल के आएगा इंटरफेस, मैं, मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों जब आप यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है खुल के सामने आएगा, जिसमें आपको ऊपर अपना नाम देखने को मिल जाएगा। उसके बाद जो है डैशबोर्ड में आपको एल वन स्क्रीनिंग देखने को मिलेगा। एल वन स्क्रीनिंग उन कैंडिडेट्स का ग्रीन होता है जिनका जो है एलिजिबल होते हैं एग्जाम देने के लिए। अगर आप एलिजिबल नहीं रहेंगे एग्जाम देने के लिए तो आपका ये ब्लैक दिखाएगा, ग्रीन नहीं दिखाएगा। तो अगर आपका ब्लैक दिखा रहा है तो आपको इसमें जो है एग्ज़ाम देने के लिए आपको शॉर्ट लिस्ट नहीं किया गया है, तो आप जो है वेट करेंगे। जब आपका ग्रीन होगा तो आपका एडमिट कार्ड या मैसेज आएंगे कंपनी के माध्यम से। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका कंपनी गेट्स पे होता है। तीसरे नंबर पे आपका आ जाएगा एडमिट कार्ड जनरेटेड। तो एडमिट कार्ड जब आप एग्ज़ाम देने के लिए जाएंगे तो जब वहाँ पे आपका, आपका आधार नंबर, पैन नंबर और आई स्क्रीनिंग यानी आँख का जो है स्क्रीनिंग होता है, उसके बाद जो है वहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन होता है, तब आपका ये ग्रीन होता है। तो दो चीज़ जो है आपको एग्ज़ाम के समय आपका ग्रीन होगा, एडमिट कार्ड और असाइनमेंट जो है पास। असाइनमेंट जब आप वहाँ पे एग्ज़ाम देते हैं, एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते हैं जो बेसिक्स बहुत जो है नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं, 50 के समथिंग जो है क्वेश्चन होते हैं, उनको जब आप सक्सेसफुली जो है सबमिट करेंगे तो वहीं पे आपका फेल पास जो है दिखा देगा। तो दोस्तों जब आप वो असाइनमेंट कर लेंगे उसके बाद जो है नेक्स्ट डे आपका जो है इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू जब आप पास कर लेंगे तो आपका इंटरव्यू जो है प्रोसेस जो है आपका अंडर प्रोसेस दिखाएगा। उसके बाद जो है आपका ज्वाइनिंग के लिए मैसेज कॉल आएंगे, तब आपका जो ऊपर डॉक्यूमेंट्स जो है ब्लैक दिखा रहा था वो आपका ग्रीन दिखाने लगेगा। तो इतना प्रोसेस होता है तब जाके आपका जो है मारुति में ज्वाइनिंग होता है। उसके बाद जो है नीचे आपका पूरा डिटेल्स दिखाई देता है, जिसमें मैं आपको दिखा देता हूँ डिटेल्स। दोस्तों जब आप नीचे की तरफ स्लाइड करेंगे तो आपका जो है बेसिक इन्फॉर्मेशन दिया रहेगा, जिसमें आपको आपका फ़ोटो, आपका इसमें registration number, name, mobile number, आपका ईमेल आईडी, स्टेट, उसके बाद जिला, आईटीआई का नाम, ITI type, ITI trade, certificates number, आपका एनसीवीटी, एससीवीटी, आधार नंबर और पैन नंबर जो है इसमें आपको मेंशन किया रहेगा। तो जो भी कैंडिडेट्स को जो है ये जानकारी नहीं थी कि इसमें क्या-क्या रहता है, क्या आपका एलिजिबल दिखाता है, तो कैसे आपका सिलेक्शन होता है, कब आपको इंटरव्यू के लिए बुलाना होगा, तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको सारा जो है ये क्लियर हो गया होगा कि आपको यूज़र आईडी में पासवर्ड में क्या डालने हैं, वो कहाँ से मिलेगा, और उसके बाद जो है आपका डेस्कबोर्ड जो है किस तरह का दिखा रहा है, कौन कौन सा ग्रीन है, कौन सा ब्लैक है, उसके उसका मतलब क्या है, उन सभी चीज़ों के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ इस वीडियो में। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो जो है आपको बहुत ही इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो दोस्तों ऐसे ही जानकारी के लिए, ऐसे ही, अ, कंपनी से रिलेटेड अपडेट्स के लिए, कैंपस के लिए जो है आप हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों हम फिर मिलेंगे एक नए रिक्वायरमेंट, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद साथियों।